नमस्कार दोस्तों, welcome you to GK Tricks. इस वीडियो में हम रीट एग्जाम्स के लिए मनोविज्ञान की टेस्ट सीरीज को आगे बढ़ा रहे हैं। यह हमारा ग्यारहवां वीडियो है। इसके बाद में केवल चार वीडियो और बचेंगे। इस तरह हम पंद्रह वीडियो के माध्यम से संपूर्ण मनोविज्ञान का सिलेबस कवर कर पाएंगे। तो आप कंटिन्यूसली इस टेस्ट सीरीज को फॉलो रखें। वीडियो के अंदर आपका जितना भी स्कोर हो वो भी आप कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें। जो भी स्टूडेंट ईमानदारी के साथ इस टेस्ट सीरीज को फॉलो कर रहे हैं वे निश्चित ही रीट एग्जाम में अन्य के मुकाबले अच्छा ही स्कोर करेंगे, इतना मेरा विश्वास है। तो आप भी कंटिन्यूसली इस टेस्ट सीरीज को फॉलो जरूर रखें। चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, शारीरिक व मानसिक कार्यों में परस्पर संबंध का अभाव को दर्शाने वाला कौन सा विकार है? बुलिमिया, ऑटिज्म, मोटोरिक या फिर कोई नहीं। तो ये होता है मोटोरिक। ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो ये आप ध्यान रखिएगा, शारीरिक व मानसिक कार्यों में परस्पर संबंध का अभाव दर्शाता है मोटोरिक। नेक्स्ट आगे देखते हैं, पिछड़ा बालक वह है जो स्कूली जीवन के मध्य अपनी आयु स्तर की कक्षा से एक सीढ़ी नीची कक्षा का कार्य करने में असमर्थ होता है। तो ये परिभाषा किसके द्वारा दी गई थी? ये परिभाषा दी थी बर्ट ने। ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा करेक्ट आंसर होगा, ये आप ध्यान रखिएगा। पिछड़े बालक की ये परिभाषा है, कीवर्ड के रूप में आप ये ध्यान रखें, एक सीढ़ी नीचे। ठीक है, नेक्स्ट आगे देखते हैं, प्रतिभाशाली बालकों के लिए सर्वाधिक उपयुक्त विधि कौन सी है? तो आप बताएं इसका सही आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर है प्रायोजना विधि। आगे देखते हैं, बातचीत करते समय नजर मिलाने व मित्र बनाने संबंधी समस्या क्या कहलाती है? तो ये क्या कहलाती है? ये कहलाती है ऑटिज्म। ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर करेक्ट है। आगे देखते हैं, सृजनात्मकता के विकास के लिए किन प्रतिमानों का प्रयोग किया जाना चाहिए? ब्रूनर का संप्रत्यय उपलब्धि प्रतिमान, सचमैन का परीक्षा परीक्षण प्रतिमान, मस्तिष्क उद्वेलन, उपरोक्त सभी। तो इन सभी प्रतिमानों का प्रयोग किया जाना चाहिए सृजनात्मकता के विकास के लिए। तो उपरोक्त से यहाँ पर करेक्ट है। आगे देखते हैं, बाल अपराधी बालक की बुद्धि लब्धि कितनी होती है? औसत, औसत से कम, औसत से ज़्यादा या फिर उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा उपरोक्त सभी। जो बाल अपराधी बालक होते हैं उनकी बुद्धि जरूरी नहीं है कि औसत से कम ही हो, औसत भी हो सकती है, औसत से ज़्यादा भी हो सकती है। एक प्रतिभाशाली बालक भी बाल अपराधी हो सकता है, तो ये आप ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं, बाल सुधार गृह किन बालकों के लिए होता है? तो बाल सुधार गृह ये बनाए जाते हैं बाल अपराधियों के लिए। नेक्स्ट आगे देखते हैं, शैक्षिक उपलब्धि में पिछड़ने वाले बालकों को किस नाम से जाना जाता है? तो यहाँ पर जो हमारा करेक्ट आंसर होगा वो होगा पिछड़ा बालक। आगे देखते हैं, नवीन चिंतन करने वाला बालक कौन सा बालक होता है? तो ये होता है सृजनात्मक बालक।
नेक्स्ट आगे दे रखा है, वर्तमान स्थिति के तनाव से बचने के लिए अपनी पूर्व स्थिति में लौट जाना क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है प्रतिगमन। ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा करेक्ट आंसर है। जितने भी मैं आपको आज इस वीडियो में अधिक से अधिक परिभाषा बताऊंगा, जैसे कि यहाँ पर एक बता दिए प्रतिगमन की, आगे भी और बताऊंगा, उन सभी के बारे में आप कंट्रेस्टली ध्यान रखिएगा। रीट एग्जाम में इनसे संबंधित डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अपनी दमित इच्छाओं व आक्रोश को कमजोरों के ऊपर निकालना क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है विस्थापन। ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पर करेक्ट है। समाज के प्रतिष्ठित व्यक्ति से तालमेल स्थापित करना तथा खुद उसके जैसा बनने की कोशिश करना क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है तादात्म्यकरण। ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पर करेक्ट आंसर है। अपने गुण दोषों को भूलकर किसी दूसरे व्यक्ति के गुण दोषों को अभिव्यक्त करना क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है आत्मीकरण। नेक्स्ट आगे देखते हैं, अधिगम की कठिनाइयों का निवारण किया जा सकता है। तो आप बताएं इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ, संवेगात्मक विकास के द्वारा। समायोजन को प्रभावित करने वाला कारक कौन सा है? वातावरण, आवश्यकताएं, बुद्धि व आयु, अधिगम प्रक्रिया या फिर सभी। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फिफ्थ, सभी। ये सभी कारक होते हैं समायोजन को प्रभावित करने वाले। नेक्स्ट आगे दे रखा है, सपनों की दुनिया में आईएएस बनकर कार्य करना, यहाँ पर कौन सी युक्ति है आप बताएं। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा दिवा सपना, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। आगे देखते हैं, अपनी इच्छा की पूर्ति करने तथा तनाव से मुक्ति पाने का परिणाम ही समायोजन है। तो आप बताइए परिभाषा किसकी है? तो ये परिभाषा दी गई थी ऑप्शन नंबर सेकंड कोलबेन के द्वारा, तो आप ध्यान रखिएगा। आगे दे रखा है, कल्पनाशीलता, मौलिकता, लोचशीलता, धारा प्रवाहिता आदि विशेषताओं का मापन किसमें होता है? तो ये जो सारी विशेषताएं दे रखी हैं ये होती है सृजनात्मक बालक में। तो ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा करेक्ट आंसर होगा। मानसिक थकान का लक्षण है, ये क्वेश्चन सेकंड ग्रेड एग्जाम में पूछा हुआ है, तो आप बताएं इसका सही आंसर क्या होगा। यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर है ध्यान का केंद्रित ना होना। आगे दे रखा है, एक विद्यार्थी रीट में बार बार प्रयास करने के बावजूद भी असफल हो जाता है तो वह किसका शिकार हो जाएगा? तो ये शिकार हो जाएगा भग्नाशा का। ऑप्शन नंबर फोर्थ हमारा करेक्ट आंसर होगा। आगे दे रखा है, पिछड़े बालकों की पहचान निम्नलिखित में से किस विधि द्वारा संभव है? बुद्धि परीक्षण द्वारा, उपलब्धि परीक्षण द्वारा, नैदानिक परीक्षण द्वारा या फिर सभी। यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा सभी।
आगे दे रखा है, किशोरों में द्वंद्व उभरने का प्रमुख कारण क्या है? तो ये होता है अवसरों की प्रतिकूलता। फिर आगे दे रखा है, निम्न में से बच्चों के विकास में सृजनात्मकता के विकास में सहायक नहीं है। तो आप बताइए कौन सा होगा? खेल, भाषण, कहानी लेखन या फिर निर्माण संबंधी क्रियाएं। तो सृजनात्मकता के विकास में सहायक नहीं होता है भाषण, बाकी सारे ये सहायक होते हैं। आगे देखते हैं, विद्यालय से पलायन करने वाले बालक के अध्ययन की सबसे उपयुक्त विधि कौन सी है? तो ये होती है केस स्टडी विधि। आगे दे रखा है, विशिष्ट बालकों के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा बालक आता है? पिछड़ा बालक, मंदबुद्धि बालक, प्रतिभाशाली बालक या फिर सभी। तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर होगा सभी। विशिष्ट बालक वे होते हैं जो सामान्य बालकों से या तो अधिक होशियार होते हैं या फिर कमजोर। अफेजिया क्या है? तो ये होता है भाषा ग्रहण विकार। आगे दे रखा है, बालकों का पिछड़ापन मापने के लिए सूत्र किस मनोवैज्ञानिक ने प्रस्तुत किया था? तो ये प्रस्तुत किया था ऑप्शन नंबर फोर्थ बर्ट ने। फिर नेक्स्ट आगे देखते हैं, किन छात्रों को मूर्त रूप से पढ़ाना चाहिए? तो ये पढ़ाना चाहिए मंदबुद्धि बालकों को। मंदबुद्धि के कारण जिनकी बुद्धि लब्धि 25 अधिकतम होती है कहलाते हैं, तो ये कहलाते हैं जड़ बुद्धि। समायोजित व्यक्ति की विशेषता नहीं है, तो आप बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर है अत्यंत क्रोधी। आगे देखते हैं, एक क्रिकेट खिलाड़ी बार बार खराब खेलने का कारण अपने बल्ले को देता है। यहाँ पर कौन सी युक्ति आप बताएं? यहाँ पर इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, प्रक्षेपण। एक व्यक्ति पहले गुंडा था तथा बाद में वह बॉक्सर, प्रसिद्ध बॉक्सर बना, यह है। तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर होगा उदात्तीकरण। ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा करेक्ट आंसर है। उदात्तीकरण क्या होता है? उदात्तीकरण में समाज द्वारा अमान्य प्रवृत्तियों को मान्यता में बदलना, तो ये आप ध्यान रखिएगा। जिनकी मानसिक दुर्बलता से सिर का आकार, सिर के आकार में वृद्धि होती है, हो जाती है और सिर की परिधि 28 इंच तक हो जाती है, उन्हें क्या कहते हैं? तो उन्हें कहते हैं हाइड्रोसिफेली। ऑप्शन नंबर फोर्थ हमारा करेक्ट आंसर होगा। आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि मंगोलिज्म क्या होता है, क्रेटिनिज्म क्या होता है और माइक्रोसिफेली क्या होता है। लास्ट वीडियो में, लास्ट वीडियो जो हमने देखा था उसमें हमने इन तीनों के बारे में डिस्कस कर लिया था। अधिक सामंजस्य की क्षमता रखने वाले विद्यार्थी होते हैं, तो ये होते हैं प्रतिभाशाली।
आगे दे रखा है, मोटे तौर पर बाल अपराध शब्द किसी कानून के भंग किए जाने का उल्लेख करते हैं। तो ये परिभाषा किसकी है? ये है वैलेंटाइन की। आगे देखते हैं, प्रतिभाशाली बालक दो प्रकार के होते हैं। ऐसे बालक जिनकी बुद्धि लब्धि 130 से अधिक होती है, वह बालक भी प्रतिभाशाली बालकों की श्रेणी में आ जाते हैं जो किसी विशिष्ट क्षेत्र जैसे कि कला है, नृत्य है, संगीत है और खेल है आदि में अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन करते हैं। तो ये परिभाषा किसके द्वारा दी गई थी? ये परिभाषा दी थी क्रो एंड क्रो ने। आगे देखते हैं, अपसारी व अभिसारी शब्दों का सबसे पहले प्रयोग किसने किया था? ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा करेक्ट आंसर होगा गिलफोर्ड ने। आगे दे रखा है, भारत में सृजनात्मकता पर किसने परीक्षण किया? तो किसने किया? यह किया था बाकर मेहंदी ने। आगे देखते हैं, अभिसारी चिंतन आधारित होता है, तो किस पर आधारित होता है? यह होता है बुद्धि पर। और अपसारी चिंतन किस पर होता है? वो होता है सृजनात्मकता पर। आगे दे रखा है, विद्यालय में मानसिक स्वास्थ्य की खराबी का कारण क्या है? कठोर अनुशासन, व्यावसायिक अस्थिरता, अत्यधिक कार्यभार। तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? उपरोक्त सभी। समायोजन से तात्पर्य स्वयं का विभिन्न परिस्थितियों के अनुकूल करना है ताकि संतुष्ट किया जा सके। तो आप बताएं इसका सही आंसर क्या होगा? दूसरों को, प्रेरकों को, उद्देश्यों को, आवश्यकताओं को। इसका करेक्ट आंसर है आवश्यकताओं को। सेरेब्रल पाल्सी क्या है? तो ये होता है मस्तिष्काघात। ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पर करेक्ट है। आगे दे रखा है, बालक के समाजीकरण का प्रथम घटक है, तो ये होता है परिवार। नेक्स्ट आगे दे रखा है, समायोजन के संदर्भ में निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है? तो आप बताएं इसका सही आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, यह निरंतर चलने वाली प्रक्रिया नहीं है। ये गलत दे रखा है यहाँ पर। अंतर्द्वंद एक ऐसी पीड़ादायक संवेगात्मक अवस्था है जो एक दूसरे को काटने वाली और विरोधी इच्छाओं से उत्पन्न तनाव के कारण अस्तित्व में आती है। परिभाषा प्रस्तुत की गई। तो यह परिभाषा दी थी डगलस व हॉलैंड ने। निम्न में से कौन सा कथन समाज विरोधी बालकों के बारे में सही नहीं है? तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ, समाज विरोधी बालक के लक्ष्य यथार्थवादी होते हैं। तो ये गलत है। समाज विरोधी बालकों के बारे में ऊपर के तीनों कथन सत्य हैं। समाज विरोधी हुआ का जो व्यवहार होता है वो आत्मकेंद्रित होता है। समाज विरोधी बालक में दोष की भावना होती है। समाज विरोधी बालक तोड़फोड़ करने वाले होते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी तकनीक व्यक्ति के संवेगों को नियंत्रित करने में सहायक नहीं है? दमन, प्रतिस्थापन, पृथक्करण या फिर प्रतिगमन।
तो आप बताएं इसका सही आंसर क्या होगा। अगर आप इस क्वेश्चन का आंसर दे पाते हैं तो मैं समझ सकता हूँ कि आपकी तैयारी काफ़ी अधिक अच्छी हो गई है और आप इसका आंसर तभी दे पाएंगे जब आप घर पे पढ़ते होंगे। क्वेश्चन मिलाने का मतलब ये नहीं है कि केवल आप सिर्फ क्वेश्चन ही मिलाते हैं, आप रिवीजन भी नहीं करते हैं। आपको जो मैंने टॉपिक दी है समायोजन, अधिगम की कठिनाइयाँ, इनके बारे में आपको कंटिन्यूसली ध्यान में होना चाहिए। फिर आप क्वेश्चन लगाए तब आपकी जो तैयारी होगी वो काफ़ी अधिक अच्छी होगी। तो आप इसका आंसर आसानी से लगा सकते हैं। ये क्वेश्चन एक दो एग्जाम में पूछा हुआ है। आपने दमन के बारे में पढ़ा होगा, प्रतिस्थापन के बारे में भी पढ़ा होगा और प्रतिगमन के बारे में भी पढ़ा होगा, पृथक्करण के बारे में आपने नहीं पढ़ा होगा। तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर थर्ड। आगे देखते हैं, कुंठा उत्पन्न होने का कारण क्या है? भौतिक कारक, सामाजिक कारक, आर्थिक कारक। यहाँ पर इसका सही आंसर होगा सभी। भोजन संबंधी असामान्य व्यवहार क्या कहलाता है? तो क्या कहलाता है? ये कहलाता है बुलीमिया। कमेंट सेक्शन में आपको लिख के बताना है डिसलेक्सिया क्या होता है और डिस्प्रेक्सिया क्या होता है। और हमारा लास्ट क्वेश्चन दे रखा है, झूठ बोलने की आदत इस मनोरोग को कहा जाता है। लास्ट वीडियो में भी हमने इस क्वेश्चन के बारे में डिस्कस किया था, तो अब मैं आपको इसका आंसर नहीं बताऊंगा। आपको कितना याद रहता है आपको कमेंट सेक्शन में लिख के बताना है। तो इसका आंसर क्या होगा? मैं आपको यहाँ पर दो ऑप्शन काट देता हूँ ताकि आपके लिए आसानी हो सके। इल्यूजन नहीं होगा और फोबिया नहीं होगा। तो आप बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड्स ये था हमारा वीडियो। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि कल कोई वीडियो नहीं आएगा क्योंकि जो फोर्थ यूनिट है इसमें अधिक क्वेश्चन बनते नहीं हैं, तो मुझे काफ़ी अधिक प्रॉब्लम हो रही है, वीडियो बनाने में भी काफ़ी अधिक समय लग रहा है। तो फोर्थ यूनिट के केवल हम दो वीडियो ही देखेंगे, कल कोई वीडियो नहीं आएगा। और आप अब फिफ्थ यूनिट की तैयारी कर सकते हैं, जो कल के अलावा जो नेक्स्ट दिन आएगा परसों, परसों से हम फिफ्थ यूनिट को स्टार्ट कर देंगे। तो तब तक के लिए best of luck, thank you, thank you very much for discussion.